Welcome to study channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बिहार की प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए फॉर्म कैसे भरना है, ये सवाल काफ़ी छात्र पूछ रहे हैं। इस वीडियो में आपको बिल्कुल एग्जैक्ट जानकारी मिलेगी। तो ऑफिशियल वेबसाइट हमारे सामने ओपन है, देख सकते हैं bpsc.bih.nic.in, या फिर आप सिंपल गूगल में अपना बीपीएससी भी सर्च कर सकते हैं और फिर पहला लिंक यही आएगा, आप सेम इसी वेबसाइट पर आ जाएंगे। क्लियर है? यहाँ पर दोस्तों जब आप जाएंगे अप्लाई ऑनलाइन वाले सेक्शन में, ठीक है, तो आपको नेक्स्ट पेज कुछ इस प्रकार से आएगा। आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जहाँ से आप फॉर्म भरते हैं वो वाला पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 नवंबर से फॉर्म भरे जा रहे हैं। रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है 17 नवंबर, फी पेमेंट की लास्ट डेट भी है 17 नवंबर। ये 6 टू 12 के लिए है, ठीक है। तो 17 नवंबर के बाद कोई भी नया फ़ी पेमेंट या रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। कम से कम 17 नवंबर तक आपको रजिस्ट्रेशन करके फ़ी पेमेंट करना होगा। उसके बाद की प्रक्रिया आप 25 नवंबर तक कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। ये तो हुआ 6 टू 12 के लिए। लेकिन 1 टू 5 वाले क्या करें, वो कहाँ से फॉर्म भरें? तो यदि आपको सिर्फ और सिर्फ 1 टू 5 का फॉर्म भरना है, यानी कि बस आप सीटेट पेपर 1 पास हैं, 1 टू 5 के एलिजिबल हैं, या जो भी कंडीशन हो, आपको सिर्फ 1 टू 5 का ही फॉर्म भरना है। तो ऐसे में दोस्तों जो आपको यहाँ पर लिंक दिख रहा है, इसमें थोड़ा सा आपको बदलाव करना होगा। आप एडिट पर जाएंगे, पेंसिल वाला ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर क्लिक करके आप इस लिंक में से bihar.gov.in के बाद जो ऑप्शन है जो लिखा हुआ उसको हटा देंगे, बस इतना रहने देंगे। Online bpsc.bihar.gov.in, ठीक, और ओके कर देंगे, ठीक है। मैं इसका डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। काफ़ी स्टूडेंट परेशान हो रहे हैं, उनसे ये हो नहीं रहा है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं ये डायरेक्ट लिंक दूंगा, आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आएंगे। देखिए अब यहाँ पर ये वाला ऑप्शन आ गया, click here for class 1 to 5 registration, ठीक है। देखिएगा यहाँ पर क्या लिखा है, if you only want to apply, आपको यदि सिर्फ 1 टू 5 का फॉर्म भरना है तो ऐसे कंडीशन में आपको यहाँ पर क्लिक करना है और अपने फॉर्म को आगे प्रोसीड करना है। मैंने क्लिक किया, इसके बाद देखिए पूरा प्रॉपर फॉर्म खुल जाएगा। जैसे फॉर्म खुलता है आपको सिंपल यहाँ पर सारी चीज़ें भरनी है और अपने फॉर्म को सबमिट करना है, ठीक है। तो ये आप समझिएगा, लेकिन ये उनके लिए है जिसको सिर्फ 1 टू 5 का फॉर्म भरना है, ठीक है। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, यहाँ पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर वही बेसिक चीज़ें हैं, आपका नाम, father name, mother name, ID में आधार कार्ड सेलेक्ट है पहले से, आप पैन या डीएल भी कर सकते हैं, लेकिन आधार कार्ड के अलावा पैन या डीएल करेंगे 200 रुपये एक्स्ट्रा फ़ी देना होगा, ठीक। फिर आप भारत के नागरिक हैं तो यस करेंगे, बिहार के भी हैं तो यस, अदर स्टेट के हैं तो नो, ऐसे करके आपको ये पूरा फॉर्म भरना होगा। यहाँ पर मैं आपको कुछ जानकारी दे दूँ, जैसे यहाँ पर बस एक ही ऑप्शन है तो यहाँ पर आपको सोचना ही नहीं, आपको यहीं पर क्लिक करना है। चाहे आप डीएलएड वाले हों, बीएलएड वाले हों, सबको एक ही ऑप्शन दिखेगा, आपको यहीं पर क्लिक करना है।
फिर सीटेट बीटेट पेपर वन वाले पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे पात्रता पर, तो आपको सीटेट बीटेट और दक्षता परीक्षा वाले भी एलिजिबल हैं वन टू फाइव के लिए, ठीक। और केवल दक्षता पर करेंगे तो सीटेट बीटेट का ऑप्शन हट जाएगा, तो पहले वाले पर क्लिक करना है जो सीटेट बीटेट वाले छात्र हैं। उसका डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, अपना एड्रेस वगैरह भर के, और यहाँ पर ईमेल आईडी मोबाइल नंबर डालेंगे, ओटीपी से मोबाइल नंबर वेरीफाई करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, फ़ी पेमेंट करेंगे और उसके बाद का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करेंगे। ये उन छात्रों के लिए है जिनको सिर्फ वन टू फाइव का फॉर्म भरना है। अब बात करते हैं कि यदि आप पहले से रजिस्टर्ड हैं, किसी भी एक पद के लिए फॉर्म भर चुके हैं, सिक्स टू एट या नाइन टेंथ या अलेवन ट्वेल्थ, ठीक है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको जो ये लिंक दिख रहा है, ठीक है, मैं यहाँ पर लिंक आपको दिखा दूँ, ये रहा लिंक। तो आपको अब इस कंडीशन में यहाँ पर क्लिक नहीं करना है क्योंकि आप दो रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। आपने एक रजिस्ट्रेशन पहले से कर रखा है, चाहे आपने सिक्स टू एट का भरा हो या माध्यमिक उच्च माध्यमिक का भरा हो या एक से अधिक पद के लिए भरा हो, वन टू फाइव छोड़कर, ठीक है। तो आपके पास पहले से यूज़र नेम और पासवर्ड है, आप अपना फॉर्म कंप्लीट कर चुके हैं, तो आपको नया रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, आपको यहाँ पर क्लिक नहीं करना है। ऐसे में आपको क्या करना है दोस्तों, आप अपने यूज़र नेम और पासवर्ड की सहायता से यहाँ पर लॉगिन होंगे, ठीक है। लॉगिन होने के बाद आपके डैशबोर्ड में दिखेगा एक अलग से ऑप्शन वन टू फाइव का फॉर्म भरने का, आपको वहाँ से अपनी प्रक्रिया कंप्लीट करनी है। मैं यहाँ पर लॉगिन होता हूँ तो देखिए लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार से पेज आएगा और देखिए यहाँ पर आ गया है register for one to five. One to five का आ गया ऑप्शन, आपको भरना है फॉर्म, यदि आप एलिजिबल हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज इस प्रकार से आएगा, यहाँ पर ऑलरेडी टिक होगा, यहाँ पर टिक होगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। सीटेट बीटेट पेपर वन वाले ऑप्शन पर सीटेट का डिटेल भरना है, ठीक है, certificate number, issue date, PDF upload करना है, सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है और रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपका वन टू फाइव के लिए रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फिर डैशबोर्ड पर जाना है। लॉगिन होने के बाद अब कहेगा कि आप अपना वन टू फाइव का पेमेंट करिए। देखिए आपको अलग से वन टू फाइव का पेमेंट करना होगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे और अपना पेमेंट करेंगे। पेमेंट जब आप कर लेते हैं दोस्तों तो फिर आपको यहाँ पर दिख जाएगा वन टू फाइव के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरिए। अब आप जाकर अपना वन टू फाइव का फॉर्म भरेंगे। ऐसे में आपको यहाँ पर क्लिक करना है, फिर फॉर्म कुछ इस प्रकार से आएगा, सारा डिटेल आपका यहाँ पर पहले से शो होगा, आपको यहाँ पर सिंपल नेक्स्ट करना है और उसके बाद के जो प्रोसेस हैं, डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी वगैरह है, ठीक है, ग्रेजुएशन और डीएलएड या बीएड जो भी आपने किया है और सारा जानकारी आपको भर के फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करके अपने फॉर्म को सबमिट कर देना है। तो ये दोस्तों आपको प्रोसेस अपनाना है। मैंने आपको बता दिया कि जिनको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना है सिर्फ वन टू फाइव के लिए ये ऑप्शन है, और जिनका पहले से रजिस्ट्रेशन हो रखा है तो उनके लिए लॉगिन करना है। यदि आपने सिक्स टू एट के लिए फॉर्म भरा है और अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन और फी पेमेंट ही किया है तो पहले आपको अपना फॉर्म फाइनल सबमिट करना होगा। आप 25 नवंबर तक कर सकते हैं, लेकिन पहले सबमिट कर दीजिएगा तो ही तो अभी वन टू फाइव का फॉर्म भरेंगे। तो सबमिट करने के बाद फिर 25 नवंबर से पहले किसी भी दिन आप चाहें तो वन टू फाइव पर क्लिक करके लॉगिन होने के बाद जो मैंने बताया वैसे आप वन टू फाइव का फॉर्म भर सकते हैं।
बाकी इसके अलावा कोई डाउट हो, कोई सवाल हो तो बताइए कमेंट सेक्शन में, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। आप कहेंगे तो मैं पूरा एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा शुरू से लेकर लास्ट तक कैसे कैसे फॉर्म भरना है। हालांकि मैंने वीडियो बनाए हुए हैं पहले ही, फॉर्म कैसे भरना है शुरू से लेकर लास्ट वाला, तो रेफरेंस के रूप में आप उस वीडियो को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो आप वहां पर देख लीजिएगा कैसे क्या करना होता है। बाकी वन टू फाइव का स्पेशल मैंने आपको बता ही दिया। तो ये जानकारी आपको देनी थी। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.